Friends, welcome to Backtrack Classes. आज मैं टर्न्स एंड loops डिस्कस करने वाली हूँ सेकेंडरी स्ट्रक्चर में। लास्ट क्लासेस में हम लोगों ने देखा था सेकेंडरी स्ट्रक्चर किस किस से मिलकर फॉर्म होता है, हेलिक्स से मिलकर और शीट से मिलकर, ठीक है, जिसमें हमने डिफरेंट टाइप्स के हेलिसेस पढ़े थे और डिफरेंट टाइप्स की शीट्स पढ़े थे, जैसे कि parallel, anti parallel and different types of helices, ठीक है। अभी क्या होता है, हम टर्न्स एंड loops देखने के लिए ये समझेंगे कि कुछ ऐसे शॉर्ट स्ट्रेचेज होते हैं अमीनो एसिड के जो कनेक्टिंग लिंक का काम करते हैं, ठीक है। तो up to four amino acids, approximately four amino acids जो हैं वो, मान लीजिए इन दोनों, ये दोनों हेलिसेस हैं और इनके बीच में कनेक्टिविटी तो होगी ना, कुछ ऐसा तो नहीं है कि अलग-अलग रहेंगे। तो ये जो कनेक्टिंग लिंक है, this is your loop, sorry turns, ठीक है। इन द सिमिलर मैनर ये डिफरेंट बीटा शीट्स हैं यहाँ पर, तो ये बीटा शीट्स जो हैं कनेक्ट हो रही हैं टर्न से, ठीक है। और ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ हेलिसेस ही आपस में कनेक्ट होंगी या सिर्फ शीट्स ही होंगी, शीट्स हेलिसेस के साथ भी और हेलिसेस बीटा शीट्स के साथ भी कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। तो जब हमारा शॉर्ट स्ट्रेच रहेगा उसको हम लोग बोलेंगे टर्न्स, जो अप्रॉक्सीमेटली फोर अमीनो एसिड्स का होगा, और लूप जो है आपका वो approximately nine to twelve amino acids का स्ट्रेच होता है, वो भी कनेक्टिंग लिंक की तरह वर्क करता है। टर्न्स जो होते हैं वो दो टाइप्स के होते हैं। यहाँ पे स्क्रीन, स्क्रीन पर आपको दो टाइप्स के टर्न दिख रहे होंगे, type one turn and this is type two turn. तो ये मैंने एक अमीनो एसिड स्ट्रेच लिया है, चार अमीनो एसिड, चार अमीनो एसिड्स का। यहाँ पे देखिए ये एक अमीनो एसिड है जिसका central carbon one, second, third and fourth, चार अमीनो एसिड सीक्वेंस लिए है। तो आप ओरिएंटेशन में यहाँ पे चेंज देखेंगे। सी, ये जो आपका थर्ड, थर्ड अमीनो एसिड है, थर्ड अमीनो एसिड का जो अमीनो ग्रुप है और carboxyl group, second, second amino acid का कार्बोक्सिल ग्रुप है, यहाँ पर ऑक्सीजन एटम जो है वो किस साइड में ओरिएंटेड है और इस साइड में जो है ओरिएंटेशन में इसका चेंज हो गया है। तो this is the only difference between type one turn and type two turn. Turns क्या करते हैं, टर्न्स हमारे ज्योमेट्रिकल चेंजेस में और ओरिएंटेशन को मेंटेन करने में भी हेल्प करते हैं। जैसे हमने अभी प्रीवियस स्लाइड में देखा था कि मान लीजिए दो या तीन हेलिसेस या शीट्स हैं और उनको कनेक्ट करने का काम कर रहे हैं। तो सिर्फ कनेक्टिविटी को ही नहीं देख रहे हैं ये लोग, ये जो टर्न्स है, एडिशनली ओरिएंटेशन को मेंटेन करने में या ज्योमेट्री, स्ट्रक्चरल ज्योमेट्री को मेंटेन करने में भी टर्न्स का बहुत बड़ा रोल होता है। ठीक, अब आप देखिए हम लोगों ने डाईहेड्रल एंगल्स पढ़े थे। डाईहेड्रल एंगल्स जिसमें हम लोगों ने देखा था, डाईहेड्रल एंगल्स देखे थे हम लोगों ने जब सेकेंडरी स्ट्रक्चर प्रोटीन कवर किया था। जो आपका अल्फ़ा कार्बन होता है और अल्फ़ा कार्बन और अमीनो कार्बन के बीच, अमीनो टर्मिनल के बीच में, अमीनो ग्रुप के बीच में जो आपका बॉन्ड बन रहा था that is your phi, और अल्फ़ा कार्बन और कार्बोक्सिल ग्रुप के बीच में जो एंगल था टॉर्शनल एंगल और डाईहेड्रल एंगल, वो सही था। तो ये इनमें रोटेशन होता है, कुछ ना कुछ तो रोटेशन हो सकता है। अगर आपको याद हो हेलिक्स की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पर कितना राइट हैंडेड हेलिक्स में कितना था, minus fifty seven minus fifty seven degree जो है वो रोटेशन हो रहा था। ठीक है, तो अब चूँकि ये रोटेट होंगे, अब हमारा ये स्ट्रक्चर रोटेट होगा तो उससे क्या है, यहाँ पर हो सकता है कि स्टेरिक हिंड्रेंस आ जाए। ऐसा हो सकता है ना कि यहाँ पर इस वाले पोर्शन में, क्योंकि ये साइड ग्रुप है, आर ग्रुप है, अमीनो एसिड थ्री का ये कोई भी ग्रुप हो सकता है यहाँ पर अटैच। तो मान लीजिए अगर इसमें रोटेशन हो रहा है तो ये इसके साथ स्टेरिक हिंड्रेंस या क्लैशेस कर सकता है, है ना, कि ये और ये जब रोटेशन हो रहा है तो क्लैशेस हो जाए, इस तरीके से हो सकता है। ठीक है, तो it seems like कि सेकंड टाइप का जो टर्न है क्या वो कम स्टेबल है, ऐसा लगता है। ठीक है, बट ऐसा होता नहीं है, क्योंकि जो टाइप टू टर्न है उसमें क्या होता है, जो ये थर्ड पोजीशन या थर्ड अमीनो एसिड में जो फंक्शनल ग्रुप है वो जनरली शॉर्ट होता है। ठीक है, फॉर एग्जांपल ग्लाइसिन, तो यहाँ पर ग्लाइसिन में क्या होगा, यहाँ पे सिर्फ एच होगा। अगर सिर्फ एच होगा तो ये कितना भी रोटेट हो जाए यहाँ पर ये क्लैश करेगा ही नहीं, क्लैश करेगा तो स्टेबिलिटी को कोई प्रॉब्लम होगी ही नहीं स्ट्रक्चर के। तो टाइप वन टर्न और टाइप टू टर्न दोनों ही अपने आप में स्टेबल स्ट्रक्चर्स होते हैं। So there are various examples of turns. For example, beta turn. So beta turns are usually found on the surface of the proteins and they often connect different strands in beta sheets. ठीक है, तो ये different beta sheet, beta strands हैं बीटा शीट्स के, और यहाँ पर जो loops हैं, सॉरी टर्न्स हैं, वो कनेक्टिविटी का काम कर रहे हैं यहाँ पर। तो जब बीटा शीट्स में या बीटा स्ट्रैंड्स, बीटा शीट्स और बीटा स्ट्रैंड्स में मैंने डिफरेंस बताया था आप लोगों को। बीटा स्ट्रैंड एक स्ट्रैंड को बोल रहे हैं और दो या दो से ज़्यादा strands combinedly beta sheets form कर रहे थे।
तो बीटा स्ट्रैंड्स की जो कनेक्टिविटी हो रही है छोटे से स्ट्रेच से अमीनो एसिड के, जैसे कि चार अमीनो एसिड, तो उसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, बीटा टर्न, ठीक है। And they are generally found on the surface of the protein. Loops, loops अभी मैंने आपको बताया, loops क्या होते हैं, तो कंपैरेटिवली टर्न के कंपैरिजन में मान लीजिए टर्न चार अमीनो एसिड का है तो ये अप्रॉक्सीमेटली दस बारह अमीनो एसिड्स का स्ट्रेच होता है। काम वही है, कनेक्टिविटी का काम कर रहा है और ओरिएंटेशन को या कंफर्मेशन जो है प्रोटीन की उसको स्टेबल करने में हेल्प कर रहा है। तो लूप जो है इससे थोड़ा बड़ा स्ट्रेच होगा टर्न से। एग्जाम्पल है लूप का omega loop that connects two adjacent beta strands in beta sheets. तो यहाँ पर भी वो क्या कर रहा है, इस तरीके से जैसे ये आपको शीट्स दिखाई दे रही हैं इस तरीके से, तो इनके बीच में कनेक्टिविटी कर रहा है। लेकिन यहाँ पर हमारे शॉर्ट स्ट्रेचेस थे इसलिए हम टर्न कह रहे थे। अगर मान लीजिए इन्हीं स्ट्रेचेस की जगह का बड़ा स्ट्रेच होता, ठीक है, तो वो आपका लूप कहलाता, और ये छोटे स्ट्रेचेस थे तो हम इनको क्या बोल रहे थे, टर्न्स बोल रहे थे। There are further term coil. अगर आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा loops, टर्न्स एंड कॉइल्स एक साथ। तो कॉइल्स भी क्या है, कॉइल्स भी शॉर्ट स्ट्रेचेस होते हैं अमीनो एसिड के, जो कि कनेक्टिविटी का काम करते हैं, और कोई पर्टिकुलर इनका स्ट्रक्चर नहीं हो रहा है कि पर्टिकुलर कोई रेगुलर फॉर्म कर रहे हैं कि जैसे अभी हमने टर्न्स में देखा था कि टाइप वन टर्न और टाइप टू टर्न में डिफरेंस था कि थर्ड पोजीशन जो थी अमीनो एसिड की वो उसमें जो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन एटम था वो राइट साइड था, और जो टाइप वन था उसमें ऑक्सीजन एटम जो था आपका लेफ्ट साइड था, तो कोई पर्टिकुलर उसका शेप था खुद का। कॉइल्स क्या है, शॉर्ट स्ट्रेचेज है, इरेगुलर है, कनेक्टिविटी का काम कर रहे हैं। कहीं कहीं पर आप देखेंगे टर्न्स और coil सेम एक ही चीज़ को बोल देते हैं। So at last we can summarize turns, coils and loops. Turns and coils are folded polypeptide chains contains two types of these structures, and, uh, coils are the unordered structures, regions of unordered structures, and turns and loops causes change in the direction of the polypeptide chain. Turns के वजह से जो है पॉलीपेप्टाइड, जैसे मैंने अभी बताया था कि कंफर्मेशन चेंज हो सकता है टर्न्स की वजह से, तो वो डायरेक्शन जो है पूरी पॉलीपेप्टाइड चेन की उसमें चेंज कर देता है। एग्जाम्पल अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था बीटा टर्न, जिसको हम रिवर्स टर्न भी बोलते हैं, और इसमें क्या होता है ये पॉलीपेप्टाइड को 180 डिग्री पूरा रोटेट कर देता है, इसलिए रिवर्स टर्न भी नाम है। और बीटा टर्न इसलिए क्योंकि जनरली आपको ये बीटा स्ट्रैंड्स के बीच में देखने को मिलेगा।
That's why it's named as beta turn and reverse turn इसलिए क्योंकि ये पूरा का पूरा 180 डिग्री का रोटेशन हो जाता है इसमें। होपफुली आप लोगों को टर्न्स, loops एंड कॉइल्स समझ में आ गया होगा। Thank you.